तो स्वागत है आप सभी का gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 10th class के उर्दू का जो चैप्टर नंबर 4 है जिसका नाम है katihuishaakh, इसका टोटल सोल्यूशन करने वाले हैं, यानी कि सारे Subjective और सारे Objective क्वेश्चन का सोल्यूशन आंसर आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट करा देने वाली हूँ। ध्यान रहे चैप्टर नंबर 4 का नाम है katihuishaakh, जो कि इसके पहले वाले वीडियो में इस चैप्टर को बहुत ही अच्छे तरीके से मैं आप लोग को कंप्लीट कराई थी। katihuishaakh नाम के चैप्टर के राइटर है कमर जहाँ। क से katihuishaakh और क से कमर जहाँ। तो चैप्टर और राइटर का नाम एक साथ याद रखना ज़रूरी होता है। वैसे अगर आप लोग चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर इसके पहले वाले वीडियो को देख लीजिए और पूरा चैप्टर पढ़ लीजिए, क्योंकि चैप्टर पढ़े रहेंगे तो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे। चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मारूजी सवालात होगा यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, उसके बाद से हम लोग Subjective क्वेश्चन करेंगे। सबसे पहला सवाल आपके स्क्रीन पर ऑलरेडी आ चुका है, कमर जहाँ की तारीख़ पैदाइश क्या है? कमर जहाँ किस सन में पैदा हुए थे? तो मैं आप लोगों को बताई थी 1951 नहीं तो 52, ऑप्शन में 1951 दिया है तो इसको टिक कर देंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल, कमर जहाँ का ताल्लुक सूबा बिहार के किस ज़िले से है? ठीक है, तो कमर जहाँ का ताल्लुक सूबा बिहार के समस्तीपुर ज़िला से है। Option number C is the right answer. इसमें अलिफ बे जीम करके दिया है, आप लोग इसको ए बी सी डी करके समझें। ठीक, तीसरा सवाल, कमर जहाँ के वालिद यानी कि पिताजी का नाम था Syed Ataul Haq. Option number A is the right answer. देखिए अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे, क्वेश्चन देखते के साथ ही आप लोग आंसर टिक कर देंगे, ये मेरी गारंटी है। इसीलिए आप लोग चैप्टर सबसे पहले पढ़ लिया करें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, katihuishaakh अफसाना, katihuishaakh जो है ना किसका अफसाना है? तो वो है कमर जहाँ का। Option number B is the right answer. Qamar Jahan का ताल्लुक किस यूनिवर्सिटी से है? तो भागलपुर यूनिवर्सिटी। कमर जहाँ की ए, कमर जहाँ के एक अफसानवी मजमुआ का नाम बताइए, तो उसका नाम है Charagar. Option number D is the right answer. Next question, यहाँ तक तो ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो गया। अब यहाँ से मुख्तसर तरीन यानी कि very short type question start हो रहा है। कमर जहाँ की पैदाइश कब हुई? 1951 नहीं तो 52। उनके वालिद का नाम था सैयद अताउल हक। कमर जहाँ की जो ताल्लुक, उनका ताल्लुक था सूबा बिहार के ज़िला समस्तीपुर से था और उनका अफसाना हम लोग के निसाब में शामिल है जिसका नाम है katihuishaakh। कमर जहाँ किस यूनिवर्सिटी में उस्ताद थे? तो वो भागलपुर यूनिवर्सिटी में उर्दू के उस्ताद यानी कि टीचर थे। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर सवालात यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। कमर जहाँ की हालात ज़िंदगी पर 5 जुमले लिखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार पूछा गया है। तो देखिए इसका आंसर, कमर जहाँ समस्तीपुर ज़िला के एक गांव बुजुर्ग द्वार में 1951 में पैदा हुए और बुजुर्ग द्वार ही उनका आबाई मक-, आबाई वतन था, यानी कि अपना मूल निवास था। कमर जहाँ के वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम था सैयद अताउल हक। गांव में सैयद अताउल हक का ख़ानदान तालीम याफ्ता था, घर के लोग खुद भी तालीम याफ्ता थे और इल्म अदब से दिलचस्पी रखते थे। कमर जहाँ भी इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद पटना आ गई और यही इंटर से पी एच डी तक पटना यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल किया। उर्दू अदब से फितरी लगाव होने की वजह से तालिब इल्म के ज़माने से ही अफसाना निगारी शुरू कर दी कमर जहाँ। कमर जहाँ एक औरत है, खातून है और इनके बारे में सारा डिटेल्स मैं आप लोगों को जब पढ़ा रही थी चैप्टर, यानी कि इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ। सारा डिटेल्स आप लोग जानते होंगे। इनकी हालात ज़िंदगी के बारे में बस लिख देना था पांच सेंटेंस में, जो कि यहाँ पर जवाब में लिखा जा चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कमर जहाँ की तसानीफ़ की फुर्सत मौजू के एतबार से लिखिए। तो कमर जहाँ अगर एक तरफ अफसाना निगार है तो दूसरी तरफ तनकीद निगार भी है। अफसाना निगार यानी कि ये अफसाना भी लिखती है, उसके साथ साथ तनकीद भी लिखा करती है, इसलिए उन्होंने दोनों असनाफ में अपनी तसानीफ़ पेश की। अफसानों में उनके तीन मजमूए हैं जो इस तरह है: चारागर जिसके साथ उन्नीस सौ तिरासी में, अजनबी चेहरे जिसको प्रकाशित किया गया उन्नीस सौ इक्यानवे में, और याद नगर जो कि ज़ेर इशाअत है, अभी इसको प्रकाशित नहीं किया गया है। कमर जहाँ की तनकीदी तसानीफ़ भी दिया है। अख्तर शेरानी की जिनसी और रुमानी शायरी, मेयार, कलाम अब्दुल्ला हाफिज़ मस्कीपुरी, हर्फ आगई वगैरह। इनका कलमी सफ़र अभी जारी है। तो इस तरह आप लोगों को तसानीफ़ की फ़ुर्सत मतलब इनका क्रिएशन लिख देना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल की कमर जहाँ की तालीम और तदरीस के बारे में मुख्तसरन बयान कीजिए। कमर जहाँ ने इनकी तालीम और तदरीस यानी कि शिक्षा दीक्षा शिक्षा दीक्षा के बारे में आप लोग को लिखना है। तो कमर जहाँ ने अपनी आबाई गांव बुजुर्ग द्वार में ही इब्तदाई यानी कि शुरुआती शिक्षा हासिल की थी। फिर आला तालीम के लिए पटना आ गई, आगे की पढ़ाई लिखाई के लिए वो पटना आ गई और पटना यूनिवर्सिटी के मगध महिला कॉलेज में दाखिला लिया। वहीं से इंटर उर्दू ऑनर्स किया और पटना यूनिवर्सिटी से उर्दू में एमए और पीएचडी भी किया और सुंदरवती महिला कॉलेज से भागलपुर से लेक्चरर की हैसियत से अपनी मुलाजमत का आगाज़ किया। सुंदरवती महिला कॉलेज भागलपुर से कमर जहाँ जो है ना लेक्चरर की हैसियत से अपनी जॉब की शुरुआत की। फिर उनका तबादला भागलपुर यूनिवर्सिटी के शोबा उर्दू में हो गया और तरक्की करके वह सदर शोबा उर्दू के अहदे तक पहुंची। तदरीसी खिदमात के साथ आप अफसाना निगारी भी करती रहीं। चुनांचे आपके कई अफसानवी मजमूए और तनकीदी किताब शाये हो चुके हैं। ये हर एक चीज़ आप लोग को समझ में आ रहा होगा अगर आप लोग चैप्टर पढ़े होंगे तो। ठीक है, सारा डिटेल्स में आप लोगों को कमर जहाँ के बारे में बताई थी। अब देखिए फोर नंबर क्वेश्चन कि उर्दू के किसी पाँच ख़वातीन अफसाना निगारों के नाम लिखे। उर्दू के किसी पाँच औरत यानी कि फ़ीमेल अफसाना निगारों का नाम लिखना है। ठीक है, सबसे पहले में दे दिया गया है कमर जहाँ, दूसरा में शमीम अफज़ा कमर, तीसरा में शकीला अख्तर, इस्मत चुगताई और निगार अज़ीम। ये पांच ख़वातीन अफसाना निगार का नाम यहाँ पर ऑलरेडी दे दिया गया है। चलिए तवील सवाल स्टार्ट हो रहा है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, मतलब जिसमें आप लोग को लंबा लंबा आंसर देना रहता है, जो कि पाँच नंबर का होता है। तो देखिए सबसे पहला सवाल है कि कमर जहाँ के अफसानी मौज़ूआत पर रोशनी डालिए। ठीक है, चलिए फटाफट इसका आंसर देख लेते हैं। कमर जहाँ के अफसानों के मौज़ूआत जदीद दौर से मुताल्लिक़ है, यानी कि मॉडर्न दौर से जो है ना ताल्लुक़ है, मुताल्लिक़ है, संबंधित है। चूँकि वह ख़ुद भी मौजूदा अहद के एक नुमाइंदा अफसाना निगार है, इसलिए अपनी तख्लीक़ात में अपने अहद की आईनादारी करती हैं। कोई भी फ़नकार अपने मुआशरे के आम लोगों से ज़हनी सतह पर निस्बतन बुलंद और हसास होता है। यही वजह है कि अपने समाज के हालात व कवायफ़ को अपनी तख्लीक़ात में पेश करता है। अपने तख्लीक़ात में ज़माने की आईनादारी की दो सूरतें होती हैं। एक यह कि मुआशरे की हालात व कवायफ़ को फ़नकार अपनी तख्लीक़ात के ज़रिए पेश करता है। दूसरी सूरत यह कि फ़नकार की पेशकश और तख्लीक़ात का मुताला करके समाज भी उससे बहुत कुछ सीखता और नए समाज की तश्कील उसी नहज पर होती है और नई नस्ल उसके, उससे मुतासर होती है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि कोई भी जो राइटर होता है वो जिस समाज में रहता है उस समाज के बारे में, उस समाज के ऊपर वो कहानी लिखता है, उस हिसाब से कहानी लिखता है। बिल्कुल उसी तरह कमर जहाँ जिस समाज में, जिस परिवार में वो पली बड़ी थी, जिस तरह का माहौल उन्होंने देखा था, उसी तरह की कहानियाँ वगैरह, किताबें वगैरह लिखती थी, जिससे दो फ़ायदा होता था। ये तो ये खुद पहला फ़ायदा ये कि जिस तरह का ये समाज देखी रहती है उस तरह का ये कहानी लिखती थी, और दूसरा फ़ायदा ये कि जिस तरह ये कहानी लिखा करती थी ना, इससे समाज के लोगों को पता चलता था और समाज के लोग और आने वाले जितने भी नए नस्ल हैं वो मोटिवेट होते थे। तो ये लंबा चौड़ा आप लोगों को आंसर लिख देना है। अगर आप चाहें तो इसको शॉर्ट कट कर सकते हैं। देखिए आप लोग बहुत ही ज़्यादा समझदार हैं, इतना लंबा आप लोग को आंसर लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको छोटा भी कर सकते हैं। आप लोग चाहे तो इतना लिख सकते हैं, नहीं तो आप इसको और छोटा करके थोड़ा काट छाट कर आप लोग खुद छोटा कर सकते हैं, शॉर्ट टाइप कर सकते हैं। ठीक है, देखिए दूसरा सवाल कि कहानी का उन्वान Kati Hui Shaakh क्यों है, वाज़ह कीजिए। कहानी का जो टाइटल है Kati Hui Shaakh क्यों रखा गया है बताना है। तो कमर जहाँ के शामिल निसाब अफसाने का उन्वान Kati Hui Shaakh है। फ़िक्री एतबार से यह एक कामयाब अफसाना है। इस अफसाने में कहानी का मवाद मौजूदा दौर के मुआशरती पस मंज़र से लिया गया है, इसलिए कहानी अपने मौजू के एतबार से बिल्कुल इसमें बा इसमें बामुसम्मी है। इक्कीसवीं सदी में साइंस और टेक्नोलॉजी की तरक्की, इंटरनेट के ईजाद ने माहौल को जिस तरह मादा परस्त और इंसानी ज़िंदगी को जिस तरह तेज़ रफ्तार बना दिया है, जिससे ज़िंदगी मुआशरा भी पूरी तरह मुतासर हुआ है। इसके नतीजे में हिंदुस्तानी मुआशरे में भी तरह तरह के मसाइल पैदा हो रहे हैं। हिंदुस्तान के इसी बदलते हुए मसाइल को कमर जहाँ ने अपने अफसानों का मौजू बनाया है। उनका ज़ेर निसाब अफसाना Kati Hui Shaakh भी इसी नौईयत का अफसाना है, जिसमें हिंदुस्तानी समाज का एक फ़र्द मादी तरक्की की ख्वाहिश लिए खलीजी ममालिक का सफ़र करता है और रात दिन की मेहनत से खूब दौलत कमाता है, लेकिन दौलत कमाने के बावजूद वह समाजी तौर पर अपनी तहज़ीब और माशरे से कट कर रह जाता है। वो जो आदमी रहता है वो इस देखिए Kati Hui Shaakh नाम के अफसाने में यही दिखाया गया है कि जिस तरह टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है उस तरह सभी लोग जो है ना चाह रहे हैं कि हम अपनी एक स्पेशल ज़िंदगी जिए, और वो अपने लालच की वजह से शहर को, अपने ही लोगों को ठुकरा कर और आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। फिर उन्हें बाद में पता चलता है कि जिस रिश्ते को हम लोग ठुकरा कर आए हैं उस रिश्ते को हम फिर वापस जोड़ नहीं सकते हैं, वापस पहले जैसा हम लोग नहीं कर सकते हैं, यानी कि इनफैक्ट हम लोग Kati Hui Shaakh हो गए हैं। तो वही बोला जा रहा है। और ज़हनी कर्ब अजियत का शिकार हो जाता है। उस नौजवान की उसी ज़हनी कैफियत की तर्जुमानी अफसाना निगार ने इस अफसाने में किया है। वो इंसान रहता है बाहर की दुनिया देखने के लिए, अच्छा पैसा दौलत शोहरत कमाने के लिए अपने माँ बाप, अपने दोस्तों, अपने गांव वालों को छोड़कर चला जाता है, रिश्ते नाते तोड़ कर चला जाता है। अपनी ख्वाहिश में इतना स्वार्थी हो जाता है कि वो चला जाता है अपने पिता को बीमारी की हालत में छोड़कर, और जाकर बहुत कुछ दिनों तक, आप लोग, मैं आप लोगों को पूरा कहानी बताई भी हूँ, कुछ दिनों तक रहता है, कुछ सालों तक रहता है विदेश में, पैसा कमाता है, लेकिन बाद में उसको एहसास होता है कि विदेश की जो दुनिया है, शहर जो है ना, यहाँ पर सभी लोग जो है पैसे कमाने में लगे हुए हैं, अपनापन नहीं है जो हमारे गांव में हुआ करता था। बाद में उसको पता चलता है कि मैं एक katihuishaakh की तरह हो गया हूँ। जिस तरह मैं अपने परिवार वालों से, अपने माता पिता से रिश्ता तोड़ कर आया था, अब मैं वापस जाऊंगा तो वही वाला अपनापन, वही प्यार हमको नहीं मिलेगा। इनफैक्ट मैं katihuishaakh हो चुका हूँ। जिस तरह एक पेड़ से शाख यानी कि टहनी को काट कर अलग कर दिया जाता है, फिर लाख जोड़ने की कोशिश करो वो टहनी वापस उस पेड़ में नहीं जुड़ती है, उसी तरह मैं भी हो चुका हूँ। तो ये पूरी कहानी मैं आप लोगों को बताई थी, आप लोगों को आंसर लिख देना है। ज़रूरी नहीं है कि आप लोग इतना लंबा लिखें, इसको छोटा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तीसरा सवाल कि मुहाजिर अदब की इस्तिलाह से आप क्या समझते हैं, क्या ज़ेर निसाब अफसाना इस ज़ुमरे में है? यहाँ पर आप लोगों को जवाब देना है। चलिए इसका भी आंसर देख लेते हैं। जदीद दौर की अदबी इस्तिलाहात में से एक इस्तिलाह मुहाजिर अदब भी है, जिसका लुग़वी मानी हिजरत करने वाली अदब है। मुहाजिर अदब का मतलब होता है हिजरत करने वाली, यानी कि माइग्रेशन करने वाली अदब है। लेकिन मुहाजिर अदब इस्तिलाह में एक वसी तर अदबी नज़रिया की शक्ल में तस्लीम किया जाता है, जिसकी कई शक्लें हैं। एक शक्ल यह कि दीगर ज़ुबानों के इस्तिलाहात मादरी ज़ुबान व अदब में शामिल कर लेना है। इसकी भी दो सूरतें हैं। पहली यह कि ज़ुबान के अल्फाज को ठीक उसी तरह इस्तेमाल कर लेना जैसे वह पहले था और अपनी मादरी ज़ुबान का हिस्सा बना लिया। दूसरी सूरत यह कि किसी ज़ुबान के लफ्ज़ को जज़वी या तरमीम के साथ सूरत बदल कर इस्तेमाल कर लेना या लिसानी सतह पर मुमकिन है। तो इस तरह आप लोग को आंसर लिख देना है। मैं आगे बढ़ती हूँ। अब चार नंबर क्वेश्चन देखिए, कहानी की मरकज़ी किरदार की ज़हनी व जुदानी कैफियत को इख्तिसार में लिखिए। katihuishaakh नाम के इस कहानी का जो मेन कैरेक्टर है वो लड़का, वो नौजवान जो अपने माँ बाप को छोड़कर चला जाता है, उसकी ज़हनी व जुदानी कैफियत को ज़ाहिर करना है। उसके साथ क्या होता है, वो क्या क्या सोचता है, उसके दिमाग में किस तरह का ख्याल आता है, ये सारा चीज़ आप लोगों को लिखना है। तो देखिए जवाब में लिखा है, ज़ेर निसाब अफसाना की katihuishaakh का मरकज़ी किरदार हिंदुस्तानी मुआशरे का एक ऐसा नौजवान है जो नहायत जदोजहद से तालीम हासिल करने के बाद अपने ज़ईफ़ वालिदैन को छोड़कर दुनियावी खुशहाली की तलाश में खलीजी ममालिक का सफ़र करता है। ये वही बात लिखा गया है जो मैं आप लोगों को कहानी में बता चुकी हूँ। फिर वो लास्ट में सोचता है कि मैं एक katihuishaakh सा बन गया हूँ, ठीक है। फिर वह नौजवान अपने मतलूबा मुल्क में पहुँच कर मुलाजमत शुरू कर देता है और शब व रोज़ की जान अफशानी से मुख्तसर मुद्दत में दुनिया की सारी आराइश फ़राहम कर लेता है। वो सब कुछ मतलब हासिल कर लेता है, दौलत पैसा सब कुछ कमा लेता है। लेकिन बाद में उसको एहसास होता है कि यहाँ पर सभी लोग मशीन की तरह काम कर रहे हैं, अपनापन नहीं है यहाँ पर जो हमारे गांव में हुआ करता था। माँ बाप हमसे पूछा करते थे, वहाँ पर अपनापन था, लोगों के बीच बातचीत थी, कुछ भी होता था तो लोग दौड़े हुए चले आते थे। लेकिन यहाँ पर शहर में किसको क्या हुआ, किसको आ, मतलब अपने काम से अपना मतलब काम रखो, किसी से किसी का कोई मतलब नहीं है। बच्चे जो है ना सो जाते हैं, बीवी सो जाती है, तब आदमी घर पर वापस लौटता है और बच्चे को सोया हुआ पाता है, बीवी को सोया हुआ पाता है। और फिर सुबह बच्चे और बीवी के उठने से पहले ही बिजनेस संभालने के लिए यानी कि काम पर निकल जाता है और फिर वापस लौटता है, तो फिर बच्चे और बीवी को सोया हुआ पाता है, फिर सुबह उनको उनसे उठने से पहले ही वो फिर वापस चला जाता है। तो इस तरह जो शहर की ज़िंदगी है, विदेश की ज़िंदगी, वो क्या है, एक मशीन की तरह है, सभी लोग जो है ना घोड़े की तरह दौड़ रहे हैं, दौड़ रहे हैं, दौड़ रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाने के लिए। तो ये सारा कहानी, सारा बात जो है ना मैं आप लोगों को इसके पहले वाले वीडियो में समझा चुकी हूँ। और इतना मतलब आप लोगों को ज़रूरी नहीं है कि इसी में से आंसर लिखेंगे, आप लोग खुद से ही आंसर बना कर लिख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि इतना लंबा चौड़ा आंसर लिखें, और जिस तरह ये लिखा है उसी तरह आप लोग लिखें। आप लोग तो बहुत ज़्यादा समझदार हैं, अगर आप लोग कहानी पढ़े रहेंगे ना तो खुद से ही लिख सकते हैं, ठीक है। तो फाइनली यहाँ पर आप लोग का कंप्लीट हो जाता है ऑब्जेक्टिव प्लस Subjective क्वेश्चन, ठीक है, दोनों कंप्लीट, यानी कि टोटल सोल्यूशन हो गया आज के इस वीडियो में। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, फटाफट लाइक कर दें और कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आ गई है। उसके बाद से आप लोग को वीडियो को शेयर कर देना है अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। और चैनल को पर अगर आप लोग नए आए हुए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोगों को हर एक चीज़ समझ में आया होगा, ठीक है। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।